नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Dugong Conservation Reserve के बारे में डिस्कस करेंगे। Recently Tamil Nadu state government India का पहला Dugong Conservation Reserve डिक्लेयर किया है along the south east coast of India. देखिए, Dugong Conservation Reserve डिक्लेयर करने से उस एरिया का Marine Biodiversity भी प्रोटेक्ट हो सकता है। उसके बारे में हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे। वैसे दोस्तों देखिए, ये Dugong Conservation Reserve का लोकेशन कहाँ पे है? In the Gulf of Mannar and adjacent Palk Bay on the south east coast of India. सबसे पहले Gulf of Mannar and Palk Bay का लोकेशन आप देख लीजिए। इंडिया का साउथ ईस्टर्न कोस्ट में इधर आपको मिलेगा पाक बे, सदर्न साइड में गल्फ ऑफ मानार है। वैसे बे का मतलब क्या होता है दोस्तों? जब भी कोई लैंड पार्ट ओशन से अंदर की तरफ इस तरह कर्व लेते हैं इसे बे बोलते हैं। एंड इस बे का नाम है पाक बे। ये जो स्ट्रेट है इसका नाम है पाक स्ट्रेट। वैसे ये पाक बे, पाक स्ट्रेट, ये नाम कहां से आया? देखिए, ब्रिटिश राज के टाइम पर मद्रास प्रेसिडेंसी का गवर्नर का नाम था रॉबर्ट पार्क, उन्हीं के नाम पर Palk Bay and Palk Strait नाम आया, राइट। आप देखिए, दुनिया में टोटल 200 से लेके 250 तक डुगोंग्स बचा हुआ है। उसमें से अराउंड 150 जो है आपको Palk Bay and Gulf of Mannar region में मिलेगा। तो ये जो रीजन है it has become the most significant surviving natural habitat for dugongs globally. अगर डुगोंग को कंसर्व करना है तो Palk Bay and Gulf of Mannar area को कंसर्व करना बहुत जरूरी है, क्योंकि मैक्सिमम डुगोंग पॉपुलेशन जो है आपको इस एरिया में मिलेगा। ये कंजर्वेशन रिजर्व का एरिया टोटल 500 किलोमीटर का होगा। Northern part of the Palk Bay में अदिरमपट्टनम से लेके अमापट्टनम तक रिजर्व का एरिया होगा। वैसे दोस्तों 2016 से लेके 2019 तक various surveys were conducted in the Palk Bay and Gulf of Mannar और ये पता चला है इंडिया में हाईएस्ट कॉन्सेंट्रेशन ऑफ डुगोंग्स जो है वो Palk Bay and Gulf of Mannar में है। आप दोस्तों डुगोंग के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स। इसे सी काउ भी बोलते हैं, एक हेर्बिवोरस मैमल है एंड ये बिलोंग करते हैं डुगोंगिडे फैमिली से। देखिए, डुगोंगिडे फैमिली से बिलोंग करने वाला और भी ऑर्गेनिजम्स थे पहले, वो एक्सटिंक्ट हो चुका है। So this is the only living representative of Dugongidae. एक स्ट्रिक्टली मरीन मैमल है, ओनली ओशंस में आपको ये मिलेगा, सलाइन वाटर में। They graze on sea grass and come to the surface to breathe. आप देखिए दोस्तों, इसका जो मेन फूड है ना वो सी ग्रास है जो सी फ्लोर में मिलता है और ये सरफेस में आता है सांस लेने के लिए। Obviously this is a mammal, तो इन्हें पानी में तो सांस नहीं ले पाएगा। And they are found in over 30 countries and in India are seen in Gulf of Mannar, Gulf of Kutch, Palk Bay and Andaman and Nicobar Islands. तो इस एरिया में इंडिया में डुगोंग आपको मिलेगा। And Wildlife Institute of India के एस्टिमेट्स के हिसाब से 200 से लेके 250 डुगोंग्स वाइल्ड में लेफ्ट है, उसमें से 150 जो है Palk Bay and Gulf of Mannar in Tamil Nadu में है, ये मैंने आपको बता दिया था। एंड वर्ल्ड डुगोंग डे भी सेलिब्रेट करते हैं 28 मई एवरी ईयर।
नाउ इनके ऊपर थ्रेट्स क्या क्या है? देखिए सीग्रास हैबिटेट्स लॉस होने से इनके ऊपर मेजर थ्रेट है, क्योंकि इनका मेजर फूड है सीग्रास। फिर वाटर पोल्यूशन इन्हें अफेक्ट करते हैं। फिर डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ की वजह से जब कोस्टल इकोसिस्टम डिग्रेड होता है ऑब्वियसली इन्हें अफेक्ट करेगा। फिर accidental entanglement in fishing nets, ये क्या होता है दोस्तों? इसे बोलते हैं बाई कैच। फिशरमैन जब मछली पकड़ने के लिए नेट्स बिछाते हैं, उसके अंदर गलती से कभी-कभी डुगोंग, डॉल्फिन्स जैसा मैमल्स भी फंस जाता है, जिसकी वजह से इनका डेथ तक हो जाता है। तो ये एक मेजर थ्रेट है। फिर कभी-कभी ये बोट से, ट्रोलिंग वेसल से कोलाइड होता है, जिससे इनका डेथ होता है। इनके कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, International Union of Conservation of Nature का वल्नरेबल स्टेटस दिया हुआ है, साइट्स का अपेंडिक्स 1 में है। हमारा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंडर टॉप प्रायोरिटी है, शेड्यूल 1 में डाला हुआ है। अब देखिए, डुगोंग को कंसर्व करना मतलब आपको सीग्रास को भी कंसर्व करना पड़ेगा, क्योंकि एक डुगोंग एक दिन में 40 किलो तक सीग्रास खाते हैं। तो डुगोंग के सर्वाइवल के लिए सीग्रास होना बहुत जरूरी है। मैंने आपको इधर बोला था लॉस ऑफ सीग्रास हैबिटेट्स जो है मेजर थ्रेट है डुगोंग के लाइफ के ऊपर। तो इसलिए ही तमिलनाडु के एक स्टेट यूनिवर्सिटी ने एक प्रोजेक्ट चलाया था जिसमें वो सीग्रास को कल्चर करके समुद्र के नीचे इंप्लांट किया था। इस तरह वो 14 एकर्स ऑफ सीग्रास को रिस्टोर भी किया था। तो कहने का मतलब यह है तमिलनाडु स्टेट यूनिवर्सिटी ने काफी अच्छे अच्छे काम किया है सीग्रास एरिया को रिस्टोर करने के लिए। ये जो सीग्रास है ये बेसिकली सबमर्ज्ड फ्लावरिंग प्लांट्स है। ये आपको शालो मरीन वाटर्स में देखने को मिलेगा। देखिए जहां सनलाइट पहुंचता है ना दोस्तों, उधर ही सीग्रास मिलेगा आपको। ये सीग्रास जो है वाटर क्वालिटी को एनहांस करने में मदद करते हैं, क्योंकि ये कार्बन डाइऑक्साइड अब्जॉर्ब करते हैं एंड ऑक्सीजन जनरेट करते हैं। एंड इसलिए ही they also serve as breeding grounds for many fish species. Many fish species के लिए ये ब्रीडिंग ग्राउंड्स भी है। तो देखिए देखो, डुगोंग को कंसर्व करने से आप सीग्रास को कंसर्व कर रहे हो एंड सीग्रास को कंसर्व करने से आप पूरी Marine Biodiversity के लिए मदद कर रहे हो। समझ रहे हो ना? Gulf of Mannar Palk Bay region में 13 डिफरेंट स्पीशीज ऑफ सीग्रासेस है। इनमें डोमिनेंट स्पीशीज है Thalassia hemprichi, Syringodium isoetifolium and Cymodocea serrulata. अब देखिए दोस्तों, इस तरह का क्वेश्चन भी बन सकता है। आपसे पूछेगा थलसिया, सिरिंगोडियम, साइमोडोकिया ये सब क्या है, तो ध्यान दीजिएगा, नोट्स में इनकॉर्पोरेट कीजिएगा, ठीक है। Finally conservation in India. देखिए फरवरी 2020 में India conference of parties of the convention of conservation of migratory species of wild animals host किए थे। इसे बेसिकली एक एनवायरमेंटल ट्रीटी है under the United Nations Environment Programme. Government of India CMS का एक सिग्नेटरी है 1983 से। तो सीएमएस के साथ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अलग-अलग मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है। Basically conservation and management of Siberian cranes के लिए किया था 1998 में, मरीन टर्टल्स के कंजर्वेशन के लिए 2007 में, एंड डुगोंग कंजर्वेशन के लिए 2008 में, एंड रैप्टर्स के कंजर्वेशन के लिए 2016 में।
तो ये जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग में जितने पॉइंट्स लिखा है उसका करेक्ट इंप्लीमेंटेशन के लिए हमारा ministry of environment forest and climate change ने एक task force of conservation of dugongs भी सेटअप किया था to look into issues related to conservation of dugong. तो बेसिकली आपको क्या समझ में आ रहा है, डुगोंग कंजर्वेशन के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी अलग-अलग स्टेप्स लिया है, ठीक है। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको समझ में आया होगा। इसमें एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, Dugong Conservation Reserve किस तरह Marine Biodiversity को protect करने में मदद करते हैं। देखिए इधर सी ग्रास की बात हो रही है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। डुगोंग को कंसर्व करना है तो आपको सी ग्रास कंसर्व करना पड़ेगा। सी ग्रास कंसर्व करने से आप Marine Biodiversity को डायरेक्टली मदद करते हो, क्योंकि सी ग्रास जो है एक तो अलग-अलग फिश स्पीशीज के लिए ब्रीडिंग ग्राउंड्स हैं, दूसरा ये वाटर क्वालिटी को एनहांस करने में मदद करते हैं। तो ये सारे पॉइंट्स आप ध्यान दीजिएगा। सो लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.